बिस्मिल्लाहिम अलेकुम मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको मैटर के बारे में बताऊंगी मैटर तिंग्स ओल अराउंड अर मेड़ अफ मैटर फूड वी इट, वाटर वी ड्रेंग, और एर इन विच वी ब्रिच इस काल्ड मैटर मैटर हैज मैस एंड उकोपाइ स्पेस हमारी आसपस की हर चीज मैटर से बनी है वो खाना जो हम खाते हैं, वो हवा जिसमें हम सास लेते हैं, वो पानी जो हम पीते हैं मैटर है मैटर वजन रखता है और जगा घेरता है मैटर की त्री फिजिकल स्टेट्स हैं सॉलिड, लिक्विड, एंड गैस सबसे पहले मैं आपको सॉलिड के बारे में बताऊंगी सॉलिड, सॉलिड के पार्टिकल्स और्डर में होते हैं वो एक दुसर से टाइटली पैंग होते हैं, उनके दरम्यान स्ट्रॉंग अट्रक्टिव फोर्सिस होती हैं सॉलिड की फिक्स शेप होती है और उसका फिक्स वॉलियम होता है हम सॉलिड को कंप्रेस नहीं कर सकते हैं जैसा के हमारे पास ये मॉडल बना हुआ है यहां पे सॉलिड के पार्टिकल्स एक दुसर से टाइटली पैंग्ट हैं के दर्मयान कोई गैप नहीं है अब मैं आपको लिक्विड के बारे में बताऊंगी लिक्विड लिक्विड के पार्टिकल्स और्डर में नहीं होते इनके दर्मयान अट्रक्टिव फोर्सिस होती हैं लेकिन वो solid के मुकाबले थोड़ी कम होती हैं, वीक होती हैं, liquid की fix shape नहीं होती, लेकिन इसका fix volume होता है, liquid को भी हम compress नहीं कर सकते, जैसा कि यहाँ पे liquid के दरम्यान attractive forces हैं तो, लेकिन वो solid के मुकाबले में कम है, क्योंकि solid के particles एक दूसरे से ज़्यादा tightly packed हैं और liquid के particles के दरम्यान gap है, अब मैं आपको gas के बारे में बताऊंगी, gas, gas के particles order में नहीं होते, इनके दरम्यान बहुत ही weak attractive forces होती हैं, gas के particles की नहीं fix shape होती हैं नहीं उनका fix volume होता है, और हम gas को compress कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि gas के particles में बहुत ज़्यादा gap है, वो अग दूसरे से बहुत दूर दूर हैं और इनके दरम्यान बहुत ही weak attractive forces होती हैं, अब मैं आपको effect of heat on arrangement of particles के बारे में बताऊंगी, कि जब हम किसी object को heat करते हैं तो उनके particles पर क्या असर पड़ता है, जैसे हम एक plastic लेते हैं और उसके हम आग जलाते हैं, तो उसके जो particles होंगे वो अपने energy gain करेंगे और उनके दरम्यान जो attractive forces होंगी, वो weak हो जाएंगी और उनके दरम्यान gap आ जाएगा वो एक दूसर से दूर दूर हो जाएंगे, अब मैं आपको बताऊंगी effect of cool on arrangement of particles के जब हम किसी चीज़ को cool करते हैं तो उसके particles पर क्या असर पड़ता है, इसको जाके हम फ्रीजर में रख देते हैं तो उसके जो particles होंगे वो अपनी energy lose करेंगे और उनकी attractive forces जोंगी वो increase हो जाएंगी, वो एक दूसर से tightly packed हो जाएंगे और वो solid में change हो जाएंगे, अब मैं आपको बताऊंगी वो process जिससे हम matter की एक state को दूसरी state में change कर सकते हैं, यह five processes है, melting, freezing, boiling, evaporation and condensation, सबसे पहले मैं आपको melting के बारे में बताऊंगी, the change of solid state of matter into its liquid state due to heat is called melting, matter की solid state का liquid state में change हो जाना heat की वज़ा से melting कहलाता है, for example, जब हम एक ice cube लेते हैं और उसे जाके हम धूप पर रख देते हैं, तो वहाँ पर temperature higher होता है, यानि कि वहाँ पर heat होती है, तो उसके वज़से वह melt हो जाता है, वह liquid state में change हो जाता है, अब मैं आपको freezing के बारे में बताऊंगी, the change of liquid state of matter into solid state is called freezing, मैंटर की liquid state का solid state में change हो जाना cooling की वज़से freezing कहलाता है, for example, जैसे कि हम एक water लेते हैं और इसको जाके हम freezer में राख देते हैं, तो वहाँ पर temperature low होता है, यानि कि वहाँ पर cool, ठंड़क होती है, तो उसके वज़से जो liquid water होगा, वह ice में change हो जाएगा, यानि कि वह solid बन जाएगा, अब मैं आपको boiling के बारे में बताऊंगी, boiling is change from liquid to gas due to heat, boiling जो है वह liquid से gas में change हो जाता है, इस process के जरीए हम liquid को gaseous state में change कर सकते हैं, heat की वज़से, for example, हम एक sauce pan में पानी लेते हैं और इसको जाके हम चूले पर राख देते हैं, उसके बाद जो चूला यानि कि हम आग जलाएंगे वहाँ पे तो वहाँ पे temperature हाई होगा, यानि कि वहाँ पे heat होगी, तो जो water होगा वह water wrappers यानि कि वह भाप बन जाएगा और वह air में चला जाएगा, इसको हम boiling कहते हैं, मैं आपको evaporation बताऊंगी, the change of liquid state of matter into its gaseous state without boiling is called evaporation, evaporation, matter के liquid state का gaseous state में change हो जाना without boiling, यानि कि boiling के बगएर evaporation कहलाता है, यानि कि वह कुदरती तरीके से होती है, यानि कि जैसे कि दर्याओं समंदरों का पानी होता है, जब सूरज की रोश्णी उन पर पड़ती है, तो वह खुद बखुद evaporate होता है, यानि कि हम उन्हें boil नहीं करते, वह खुद बखुद evaporate होता है, और वह जो water vapors होते हैं वह फिर atmosphere में चले जाते हैं, हम आपको condensation के बारे में बताऊंगी, जब यह water vapors हमारे atmosphere में चले जाते हैं, तो वहाँ पे temperature low होनी के वाज़े से tiny drops में change हो जाते हैं, और फिर उसके साथ बहुत सी gases मिलती हैं और dust particles फिर वह मिलकर एक cloud बनाते हैं, और उस cloud से फिर बारिश होती है, इसको हम condensation कहते हैं, अब मैं आपको forms of moisture in the environment के बारे में बताऊंगी, यह five है, snow, dew, frost, clouds और fog, सबसे बहले मैं आपको fog के बारे में बताऊंगी, fog, हमारे atmosphere में water हमेशा present होता है, लेकिन वो water wrappers की form में होता है, लेकिन जब cold climate में smoke और dust water wrappers के साथ mix हो जाएं, तो वो जब water wrappers होंगे, वो fog की shape इक्तियार कर लेंगे, अब मैं आपको dew के बारे में बताऊंगी, सुबह सवेरे जब temperature low होता है, तो जब water wrappers हमारे atmosphere में होते हैं, वो tiny drops बन जाते हैं, और उन tiny drops को हम असानी से पत्तों और फूलों पर देख सकते हैं, अब मैं आपको बताऊंगी clouds के बारे में, जिससे के पहले मैंने आपको condensation का process बताया था, कि जब water wrappers उपर जाते हैं तो वहाँ पर temperature low होता है, तो उसके वैसे वो tiny drops बन जाते हैं, फिर उनके साथ काफी सारी gases मिल जाती हैं और dust particles, फिर वो मिलकर एक cloud बनाते हैं, अब मैं आपको frost के बारे में बताऊंगी, frost, सर्दियों में जब temperature low होता है, तो जो water wrappers हमारी air में मुझूद होते हैं, वो एक layer of frost बनाते हैं, ponds और lakes की सता पर, अब मैं आपको snow के बारे में बताऊंगी, सर्दियों में जब temperature low होता है, तो हमारे mountains के top पर जो water wrappers प्रेजेंट होते हैं, तो वहाँ भी temperature बहुत ज़्यादर लो होता है, तो वो बरफ की shape इक्तियार कर लेते हैं, तो उसे हम snow कहते हैं, अब मैं आपको water cycle के बारे में बताऊंगी, the transfer of water from water bodies and its returns back is called water cycle, water bodies से water का transfer होना और उसका दुबारा water bodies में आ जाना water cycle कहलाता है, for example, जैसे कि हमारे पास एक यह model बना हुआ है, कि जब evaporation और transpiration होती है, तो जो water होता है वो water wrappers बनके atmosphere में चला जाता है, उसके बाद महाँ पे condensation का process होता है, तो वो snow या फिर rain बनके दुबारा से water bodies में आ जाता है, Thanks